सो हेलो एवरीवन, बात करेंगे आज suzlon energy के बारे में। देख रहे हैं आप, आज भी इस शेयर में गिरावट चल रही है। सो क्या बन रहा है इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट? वैसे तो ये सपोर्ट के नियर ही यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था 73.20 के अराउंड इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, ठीक है। अब क्या बन रहा है इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, ये इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से या लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से बढ़िया है शेयर, ये भी बताती हूँ आगे इस वीडियो में। पहले देखते हैं इसके क्या क्या रिटर्न्स रहे हैं। आप देखेंगे अभी तो यहाँ पर गिरावट ही चल रही है वन डे में, वन वीक में भी यहाँ पे गिरावट ही रही है, seven eight percent almost negative returns. One month में यहाँ पे कुछ खास तेज़ी नहीं थी, four point eight five percent only. लेकिन वन ईयर में बहुत ही अच्छे रिटर्न्स इसने प्रोवाइड किए हैं, one hundred eighty seven percent, eighty eight percent देख रहे हैं आप। और थ्री इयर्स में थ्री इयर्स में भी सही रिटर्न्स रहे हैं, twelve hundred twenty nine percent इसके रिटर्न्स रहे हैं। वैसे इसने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से ही, मतलब एक साल में ही वैसे ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स प्रोवाइड किए हैं इसने। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ही यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिला। और फाइव इयर्स में आप देखेंगे यहाँ पे भी सही रिटर्न्स हैं, ठीक ठाक रिटर्न्स हैं। लेकिन ऑल टाइम में आप देख रहे हैं अभी भी इस शेयर में गिरावट चल रही है, थर्टी फाइव परसेंट देख रहे हैं आप नेगेटिव रिटर्न्स। वैसे शेयर के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, सो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से ये शेयर ज़्यादा बढ़िया है। बट कई लोगों ने यहाँ पे शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से एंट्री ले ली होगी। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था seventy three point two zero three zero के अराउंड इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, ठीक है। ये शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से मैंने आपको बताया था। अब यहाँ पे डेली गिरावट ही चल रही है, काफ़ी टाइम से आप देख रहे हैं गिरावट ही चल रही है। सो seventy three point two zero के डाउन अगर ये आज क्लोजिंग दे देता है तो यहाँ पे फिर सेवेंटी वन रुपीज़ के around seventy one point three eight, seventy one point four zero के अराउंड आप लोग यहाँ पर सेकंड सपोर्ट लेवल रखेंगे, जो लोग यहाँ पर शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड कर रहे हैं इस शेयर को। वैसे बढ़िया रहेगा, होल्ड ही रखिए अभी आप लोग, ठीक है, सेलिंग प्रेशर मत बढ़ाइएगा। एंड मिड टर्म पर्सपेक्टिव से बात करूं यहाँ पे मैं, सो सिक्सटी फाइव रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो सकता है इस शेयर का। बाकी यहाँ पर बात कर लेते हैं इसके रेजिस्टेंस लेवल की, ठीक है। रेजिस्टेंस लेवल इसका इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है एट्टी फाइव रुपीज़ का। इसके अबाव ये सस्टेन करता है तो तब ज़्यादा अच्छा ये शेयर आपको रिटर्न्स दिला सकता है। वैसे इसमें चांसेस नज़र आ रहे हैं नेक्स्ट वीक तक ये आपको रिटर्न्स थोड़ा मतलब अप ट्रेंड मूवमेंट दिखा सकता है। रिटर्न्स तो नहीं बोलूँगी, कई लोगों ने यहाँ पर ऊपर में एट्टी टू या एट्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड एंट्री ली होगी। सो ऐसा तो नहीं कहूँगी एकदम से बढ़ जाएगा, बट नेक्स्ट वीक तक यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कुछ ये अप ट्रेंड मूवमेंट आपको दिखा सकता है। सो होल्ड रखिएगा। एंड 85 के अबाव अगर ये सस्टेन करता है तब तो बहुत अच्छा ये टारगेट दिखा सकता है, नाइन्टी नाइन्टी फोर रुपीज़ तक जाता हुआ दिख सकता है suzlon energy का शेयर।
सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। Thanks for watching.